Chopra NEET PG information YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। नीट पीजी का Counselling के लिए शेड्यूल आ चुका है और ये चार राउंड का शेड्यूल जारी किया गया है MCC की तरफ से। मैं आपको इस वीडियो में पूरा शेड्यूल बताऊंगा, साथ ही साथ आपको ये भी बताऊंगा कि आपकी Rank पर कौन से State में, कौन सी ब्रांच में कौन सा medical college मिल सकता है, उसकी fees क्या है, स्टाइफंड क्या है, कट ऑफ क्या है, इन सब के बारे में भी आपको कैसे जानना है इसके बारे में मैं इस वीडियो में सारा बताने वाला हूं, तो वीडियो लास्ट तक देखिए। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पीजी के शेड्यूल की। तो इसमें registration स्टार्ट है 20 सितंबर से लेकर 26 सितंबर 24 तक। चॉइस फिलिंग 23 से 26 सितंबर 24 तक अवेलेबल रहेगी और चॉइस लॉकिंग 26 सितंबर को रहेगी ये ग्यारह बज के पचपन मिनट तक और चार बजे स्टार्ट हो जाएगी 26 सितंबर को। इसके बाद में रिजल्ट 30 सितंबर को आ जाएगा first round का और रिपोर्टिंग रहेगी फर्स्ट से लेके 8 अक्टूबर 24 तक। इसके बाद second राउंड का शेड्यूल देख लेते हैं। तो second राउंड के registration रहेंगे 14 अक्टूबर से लेकर के 21 अक्टूबर 24 तक। इसके बाद चॉइस फिलिंग रहेगी 16 अक्टूबर से 21 अक्टूबर 24 तक और चॉइस लॉकिंग के लिए 21 को शाम चार बजे तक, शाम चार बजे को लॉकिंग स्टार्ट हो जाएगी और रात ग्यारह बज के पचपन मिनट तक रहेगी। इसके बाद में रिजल्ट 24 अक्टूबर को जारी हो जाएगा और रिपोर्टिंग टाइम रहेगा second राउंड का 25 से लेके second नवंबर 24 तक के लिए। अब थर्ड राउंड का एक बार शेड्यूल देखते हैं। तो थर्ड राउंड 7 नवंबर से स्टार्ट हो जाएंगे registration इसके और इसकी लास्ट डेट ट्वेल्थ नवंबर 24 रहेगी। चॉइस फिलिंग की डेट है वो 8 से लेके ट्वेल्थ नवंबर तक रहेगी और इसमें चॉइस लॉकिंग जो लास्ट डे को होता है ट्वेल्थ को शाम चार बजे से रात ग्यारह बज के पचपन मिनट तक आप चॉइस लॉक कर सकते हैं। इसमें रिजल्ट इसका 16 नवंबर 24 को आ जाएगा और रिपोर्टिंग 17 से 25 नवंबर 25 तक रहेगी, सॉरी 24 तक रहेगी इसमें। इसके बाद में stray vacancy round, stray vacancy round में भी registration अवेलेबल होते हैं। तो stray vacancy round के registration 28 नवंबर से लेके second दिसंबर 24 तक होंगे और चॉइस फिलिंग 29 से लेके second दिसंबर 24 तक रहेगी। चॉइस लॉकिंग का लास्ट डे को होता है second दिसंबर को शाम चार बजे से लेके रात ग्यारह बज के पचपन मिनट तक रहेगी ये। इसके बाद में रिजल्ट फिफ्थ ऑफ दिसंबर 24 को आ जाएगा और रिपोर्टिंग 6 से 10 दिसंबर 24 तक रहेगी। यानी कि इस साल के लिए जो Counselling की क्लोजिंग डेट है वो टेंथ ऑफ दिसंबर 24 रखी गई है। इसके बाद में कोई पीजी में admission नहीं होगा, State के admission भी इससे पहले ही कंप्लीट करने होंगे। तो ये शेड्यूल है MCC के चारों राउंड्स का।
अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि आपको आपकी Rank पर कौन सा College मिलेगा, कहाँ पर आपको College मिल सकता है, कौन सी बेस्ट ब्रांच मिल सकती है, कितनी Rank पर मिल सकती है और क्या Marks पर मिल सकती है, कौन सी कैटेगरी में। तो ये जानने के लिए हमने आपके लिए बुक तैयार की है और इस बुक की मदद से आप अपने Counselling आसानी से करवा सकते हैं। इसमें पहले मैं यूजी की बुक लिखते आ रहा था, लेकिन इस साल से पीजी की बुक भी पब्लिश की है। ये आपके लिए काफी फायदेमंद रहेगी अगर आप पीजी में admission देख रहे हैं तो। इससे आपको एक Idea लग जाएगा कि आपको कौन सी ब्रांच बेस्ट मिल सकती है, कितनी Rank पर कौन सी ब्रांच किस स्टेट में कौन सी College मिल सकती है, क्योंकि अभी आपके पास में Rank आ चुका है। तो इसके लिए मैं आपको पूरा प्रोसीजर समझा देता हूं कि कैसे आपने चेक करना है और क्या-क्या फैसिलिटी इस बुक में अवेलेबल है। मैं सोचता हूं ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी इसमें। तो ये जो Counselling गाइडेंस है इसमें all india quota के बारे में समझा रखा है। all india quota के बारे में इसमें सब कुछ समझा रखा है। all india quota के साथ साथ सेंट्रल यूनिवर्सिटी जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी है, AMU है, BHU है और इसमें साइकेट्री रांची है, तो ये इन सब के बारे में समझा रखा है। साथ ही साथ डीएनबी के बारे में भी बहुत अच्छी तरह से इसमें समझाया है। इसमें MD, MS, diploma courses, DNB diploma, इन सब के बारे में अच्छी तरह से समझाया है। अब इसमें क्या-क्या समझाया है वो मैं आपको यहाँ पर ब्रीफली बता देता हूँ, आपको कैसे-कैसे इससे फायदा हो सकता है। इसमें एक तो सबसे पहले Counselling के बारे में समझाया गया है कि आपको Counselling कैसे करवानी है, कौन-कौन सी Counselling होती है, किस प्रकार से Counselling करवानी है। इसमें प्रीवियस ईयर की Marks वर्सेस Rank दे रखी है कि कितने साल पर कितनी Marks पर कितनी Rank थी, तो ये प्रीवियस ईयर का इसमें डाटा दे रखा है। इसमें लिस्ट दे रखी जो MCC द्वारा कौन-कौन से एमडी, एमएस और डिप्लोमा course में admission करवाया जाता है, इसके बारे में आपको जानकारी बहुत ही जरूरी है, क्योंकि कौन-कौन से course हैं, कौन-कौन सी ब्रांच हैं जिनमें आपको admission मिल सकता है और MCC द्वारा इसकी कौन-कौन से ब्रांच में Counselling करवाई जाती है, admission दिया जाता है। ऐसे ही डीएनबी course के लिए है लिस्ट इसमें कि ये ये course डीएनबी course हैं जो MCC द्वारा ऑफर किए जाते हैं। इसमें इसके बाद में all india quota की Seat Matrix दी गई है, एमएस, एमडी, डिप्लोमा और ये डीएनबी के लिए भी Seat Matrix दी गई है। ये स्टेट वाइज बॉन्ड डिटेल दी गई है, स्टाइफंड दिया गया है, स्टाइफंड, एनुअल fees दी गई है all india quota की, सेंट्रल यूनिवर्सिटी की और डीएनबी कोटा की। तो इस प्रकार से इसमें ये सारी चीजें दी हुई हैं। अब इसमें लास्ट कट ऑफ दी गई है कैटेगरी वाइज। इससे आप ये Idea लगा सकते हैं कि आपको कौन से स्टेट में लास्ट में कौन सा College मिल सकता है, किस कैटेगरी में। ये एक लिस्ट आपके लिए बेनिफिशियल है यहाँ पर।
इसके बाद हर एक ब्रांच की category wise, college wise, round wise cut off दे रखी है। यहाँ पर राउंड वाइज कट ऑफ दे रखी है, जिससे आप Idea लगा सकते हैं कि आपको इस कैटेगरी में, इस राउंड में यहाँ पर admission मिल सकता है, क्योंकि पिछली रैंक में और इस रैंक में seat मिलने पे सेम सा ही प्रोसीजर होगा, यानी कि ज्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। तो इससे आप Idea लगा सकते हैं कि आपको कहाँ admission मिल सकता है। अब आप देख कैसे सकते हैं, ये क्या-क्या देख सकते हैं ये मैं आपको बताऊं। अब देखो यहाँ Seat Matrix दे रखी है all india quota के लिए, Seat Matrix है यहाँ पर एमडी, एमएस, डिप्लोमा कोर्सेज के लिए। इसके बाद में इस प्रकार से स्टेट वाइज बॉन्ड डिटेल दे रखी है, कौन से स्टेट में बॉन्ड है कौन से में नहीं है एमडी एमएस के लिए ये सारी डिटेल दे रखी है। अब इसमें स्टाइफंड दे रखा है, एनुअल fees कितनी है, तो ये भी सारा इसमें सब कुछ समझाया गया है। अब इसमें stipend, annual fees central university के लिए दी गई है, डीएनबी कोटा के लिए दी गई है, यानी कि हर एक ब्रांच के लिए इसमें सब कुछ समझाया गया है इसमें। अब सभी ब्रांच के लिए इसमें कट ऑफ दी गई है, सभी कैटेगरी के लिए और सभी राउंड में। देखो ये कट ऑफ इस प्रकार से दी गई है, मैं आपको यहाँ पर ये समझा देता हूँ। जैसे कि मान लो वर्धमान महावीर है, कैटेगरी यहाँ ओपन है, इससे नीचे ओबीसी, ईडब्ल्यूएस सभी कैटेगरी की, ओपन कैटेगरी की एमडी रेडियो डायग्नोसिस में वर्धमान में first round में ऑल इंडिया Rank 13 गई थी, पिछले साल का ये है। second में कोई College अलॉट नहीं, थर्ड में कोई, क्योंकि आगे seat वैकेंट ही नहीं होके आई है इन कॉलेजेस में। तो आप ये भी Idea लगा सकते हैं कि इनमें जो फर्स्ट में College मिल जाती है टॉप की, वो College मिल जाती है, बाद में College नहीं मिलती है। तो इस प्रकार से आप एक Idea लगा सकते हैं आपकी रैंक क्या है, उस रैंक पर जैसे कि मान लो आपकी रैंक 32 है तो इस रैंक पर ये ये College मिल सकते हैं, इससे नीचे ये College मिले हुए हैं तो वो तो आपको मिल ही जाएंगे, इससे ऊपर भी ये College हैं और आपका ये College आ रहा है। इसमें first round में ये College मिला था, second में इतना डिफरेंस रहा था, फर्स्ट में 132, second में 185, थर्ड और फोर्थ स्टेप में मिला नहीं था, क्योंकि ये टॉप College हैं तो आगे seat इनमें वैकेंट रहती नहीं है। तो इस प्रकार से आप एक Idea लगा सकते हैं, पूरा सभी ब्रांचों का Idea लगा सकते हैं। ये तो मैंने आपको एक एमडी रेडियो की बताई है डायग्नोसिस की। इस प्रकार से ओबीसी कैटेगरी में भी इसी प्रकार से सेम दे रखा है, तो इस ओबीसी कैटेगरी में भी देख सकते हैं। और इसके बाद में दूसरा जैसे रेडियो डायग्नोसिस में डिप्लोमा है, तो डिप्लोमा में ओपन कैटेगरी की कौन सी College में क्या कट ऑफ रही थी, ये सारा सब कुछ इसमें समझाया गया है। तो इससे आप एक Idea लगा सकते हैं कि आपको कौन सी ब्रांच मिल सकती है, कौन से स्टेट में मिल सकती है, कौन सी College मिल सकती है, वो पिछले साल first round में कितनी रैंक पर मिली थी, जो पिछले साल मिली थी वही इस बार भी मिलने की, क्योंकि रैंक में फर्क नहीं पड़ता है, रैंक थोड़ा बहुत ही फ्लक्चुएट होता है, इसमें ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है।
अब मैं जैसे कि मान लो मैंने यहाँ डिप्लोमा रेडियो डायग्नोसिस का ओपन कैटेगरी का बताया है, यहाँ पर ओपन कैटेगरी की ये कट ऑफ डीएनबी कोटा के लिए है, ये डिप्लोमा कोर्सेज के लिए है। तो इस प्रकार से आप इसमें देख सकते हैं, एक पूरा कैलकुलेशन निकाल सकते हैं, एक व्हाइट पेज पर लिख सकते हैं आपकी मेरे को इन इन ब्रांच में ये ये कॉलेज मिल सकती है। ये बुक आपके लिए काफी बेनिफिशियरी शामिल होगी इसमें। अब इसमें पीडियाट्रिक्स में देखते हैं हम ओबीसी कैटेगरी में, इसी प्रकार से इसमें भी सारा समझाया गया है, first round, second round, third round. तो ये मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं, बाकी इस बुक में बहुत कुछ है। आपको डीएनबी कोटा में देखना है, आपको ऑर्थो में देखना है, ओपन कैटेगरी में कौन सी Rank पर कौन सा कॉलेज मिला हुआ है। ये बुक मैंने बड़ी मेहनत से बनाई है दोस्तों, और एक ही जगह आपको सब कुछ मिल रहा है। कहने का मतलब आपको सारे राउंड एक ही जगह मिल रहे हैं, कैटेगरी एक ही कैटेगरी में कौन से कॉलेज में क्या कट ऑफ रही है। जैसे कि डिप्लोमा है टीबी एंड चेस्ट इसमें है, फैमिली मेडिसिन में है, तो ये सारी की सारी कट ऑफ दी गई है, जिससे आप एक Idea लगा सकते हैं। जैसे MCH neuro surgery six year course है और डायरेक्ट सिक्स ईयर न्यूरो सर्जरी का इसमें ओपन कैटेगरी में ही seat होती है, तो ये सारा सब कुछ इसमें समझाया गया है। तो कट ऑफ से आप एक Idea लगा सकते हैं कि आपको कौन सी कॉलेज मिल सकती है, कौन सी कैटेगरी में, कौन से स्टेट में कौन सी ब्रांच मिल सकती है, जिसकी fees क्या होगी, ये सारा सब कुछ समझा दिया है, जिससे आप पूरा एक Idea लगा सकते हैं इस बुक से। अब Counselling प्रोसेस भी दिया गया है इसमें, first round की कंडीशन क्या है, कितनी fees जमा होगी, कैसे कैसे आपको Counselling करवानी है, इस फ्लो चार्ट से भी समझा दिया गया है कि ऐसे ऐसे आपको first round में ज्वाइनिंग से फ्री एग्जिट है, कोई नुकसान नहीं होगा। second राउंड में आपको ज्वाइन करनी पड़ेगी, नहीं तो सिक्योरिटी मनी का नुकसान है। तो इस प्रकार इसमें सारा first round में क्या कंडीशन है, ये पॉइंट वाइज मैंने सब कुछ समझा रखा है, जो आपको कहीं नहीं मिलेगा इस बुक के अलावा। जो मैं यूजी की बुक लिखता था वो स्टूडेंट के काफी हेल्पफुल रहती थी। इसी विचार काफी स्टूडेंट का मेरे पास में ऐसे कमेंट्स आ रहे थे, क्योंकि 2016 से मेरे साथ बच्चे जुड़े हुए हैं, तो उनका अभी mbbs कंप्लीट हो गया है, वो पीजी के admission सर्च कर रहे हैं, तो उनके लिए ये बुक काफी हेल्पफुल रहेगी। और उन्होंने मेरे को कमेंट्स लिख के काफी बार बोला है कि सर जिस प्रकार से आप यूजी की बुक लिख रहे हैं, इस प्रकार से पीजी की बुक भी पब्लिश कीजिए ताकि हमारे को फायदा हो सके। अब इसको डाउनलोड करने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही मोर पर क्लिक करेंगे आपको इन बुक्स का लिंक मिल जाएगा। यहाँ पर जैसे यहाँ मैंने ऊपर ऊपर पीजी की बुक का लिंक दे रखा है, ये जो मैंने आपको सब कुछ समझाया है वो पीजी की बुक में मिल जाएगा, और ये नीचे यूजी की बुक का लिंक दिया गया है। इसको आप हमारी वेबसाइट है W W W dot Chopra education dot in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप डाउनलोड पेज पर पहुंच जाएंगे, तो वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी इस बुक के बारे में, ताकि आप पीजी की Counselling अच्छी तरीके से करवा सकते हैं, आपको हर चीज का नॉलेज हो सके, कौन सी College आपको कितने Marks पर कहां पर मिल सकती है, कितनी Rank पर मिल सकती है, ये सारा सारा आपको Idea हो जाएगा इसमें। तो बाकी अपडेट्स के साथ में आपसे फिर से मुलाकात होगी, जैसे ही Counselling स्टार्ट हो जाएगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।